हाईलेंड से बड़ी कबर आ रही है जहां बेहत दुखद खबर है जहां इसकूल बस में आग लग गई है बैंकोक में इसकूल बस में आग लग गई है दुखद खबर आ रही है सामने जिसमें 25 बच्चों की जलने से मौत होने की आशंका बताई जा रही है वहीं 19 बच्चों गायल बताया जा रहा है बैंकोग में एक बडिक भब dough भी तक का-बढ़ यह लगने नष्का भी गए यह comed फक्रोड से ऐर है आपको बता दे पर44 बश्चे कुल भड़े टायर पटिए जिसकी वज़ा से आग लगगयी और आग लगने से कई जुलसकर मौत होनी की आशंका हुआ इसमें बता एक सुन शानिग लग गई करीब चवालीज बच्चे को लेकरण चाप लब शालीज़ attracted भी भीशन आग की चपेट में आने से 25 बच्चों की जलने से मौत होने की आशंका है वहीं 19 गायल बच्चों को बचा लिया गया है अपके जब की मरने वालों की संख्या में बढ़ने की आशंका भी जताई जा रही है यह दुरगटना तब होई जब बस राजधानी बैंकॉक से लगभग 200 km उत्तर की और जा रही थी बस कहां जा रही थी इसके बारे में कोई जानकारी नहीं आप तस्वीरों में देख सकते हैं कैसे बस पूरी तरह जुलस चुकी है इसमें जो 44 बच्चे सवार थे 25 बच्चों की जलने से मौत होने की आशंका है वहीं 19 गायल बच्चो मौके पर पहुंच चुकी है और इसमें से 25 बच्चों के जलने की मौत की आशंका है वहीं 19 गायल बच्चों को बचा लिया गया है बस कर टायर फटने से बस में आग लगी थी आपको बता दें बस राजदानी बैंकॉक से लगबग 200 km उत्तर की और जा रही थी लेकिन ये जा रही थी इसकी कोई जानकारी उपलग्द नहीं है आपको बता दें ये बड़ा हाथसा थाइलेंड में हुआ है जहां 44 बच्चों को लेकर जा रही बस में अचानक आग लग गई आप देख सकते तस्वीरों में की बस दलकर एक्दम खाक हो गई है राग बचाव कारी की टीमों ने बस पर आग पर काबू पालिया है जिसमें से 19 बच्चों गायल बच्चों को बचा लिया गाया है वही पच्चिस बच्चों के जलने से मौत होने की आशंका बता ही जा रही है